विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर, वर्ल्ड ओजोन डे। तो दोस्तों हम लोग इस वीडियो में अभी बात करेंगे विश्व ओजोन दिवस के बारे में, जो हर साल 16 सितंबर को मनाया जाता है। तो यह क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जाता है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है थीम है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो थीम को भी जानना जरूरी है। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को मैं अभी आप लोगों को एक एक करके बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पर है 16 सितंबर वर्ल्ड ओजोन डे, विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर। और अभी हम लोग जो बात करेंगे थीम का वो है 2022 का बात करेंगे, साथ साथ 2021 का भी बात करेंगे, क्योंकि जो थीम है वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अभी हम लोग 2022 में है, 2022 में है, तो हम लोग 2022 का ही बात करेंगे। तो यहाँ पर है ओजोन परत के क्षरण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस सबसे पहली बार 1995 को मनाया गया था। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ओजोन परत में क्षरण हो रहा है और इसके प्रति लोगों में जागरूक फैलाना है, लोगों को जागरूक करना है, तो इसी कारण से हर साल 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड ओजोन डे मनाया जाता है। यहाँ पे जो है ओजोन परत जो है दिन प्रतिदिन क्षरण होते जा रहा है, हर साल इसमें कुछ न कुछ बदलाव हो रहे हैं, घटी हो रही है। तो इसी को लेकर के लोगों को जागरूक करना है कि उसको बताना है कि क्यों हो रहा है, उससे बचाव का क्या करना है। तो ये सारी चीज़ों को बताने और समझाने के लिए ही यह ओजोन दिवस मनाया जाता है। और विश्व ओजोन दिवस जो है सबसे पहली बार कब मनाया गया था, तो यह 1995 को मनाया गया था। तो ये भी इंपॉर्टेंट, लेकिन जो है डेट है आपका वो तो ध्यान रखना ही रखना है। विश्व ओजोन दिवस का डेट है वह 16 सितंबर। दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं, मान लेते हैं कि यह हम लोगों का जो अर्थ है और अर्थ से बाहर में 32 से लेकर के 35 किलोमीटर ऊंचाई में गैसों का एक आवरण बना हुआ है, यानी कि एक परत बना हुआ है पूरा गैस का ही। और ये जो ओजोन होता है वह O3 होता है, यानी कि ऑक्सीजन का ही यह है। तो ये ऑक्सीजन का ही बना हुआ है ओजोन। तो ये जो है मान लेते हैं ये सन है, तो सन से जो आने वाली जो अल्ट्रावायलेट किरणें हैं उस सबको ये जो है ओजोन लेयर रोक देती है। और अल्ट्रावायलेट जो किरणें हैं वो बहुत ही हानिकारक होती है हम सभी जीव जंतुओं के लिए और मानवों के लिए। अगर ये जो अल्ट्रावायलेट है ये अगर ओजोन लेयर से पार हो जाती है तो हम लोगों के लिए जो है कैंसर का कारण बन सकती है, त्वचा कैंसर हो सकता है। तो इसी कारण से ये जो ओजोन लेयर है वो ज़्यादा ही हम लोगों के लिए कवच का काम करता है, यानी कि हम लोगों को शील्ड का काम करता है ये। और यहाँ पर ये जो है ओजोन लेयर, ये जो है ओजोन लेयर ये तो हम लोगों को अल्ट्रावायलेट से रोकती ही रोकती है, साथ ही साथ अर्थ में जो गर्मी होती है वो गर्मी को भी बाहर निकलने से ये ओजोन लेयर रोक देती है। इसी कारण से हम लोगों को जो है गर्मी का एहसास होता है और ये गर्मी भी आवश्यक है। अगर ये गर्मी निकल जाती है पूरा पृथ्वी से तो फिर हम लोग भी पूरा ठंड हो जाएंगे, यानी कि पृथ्वी पूरी ठंडी हो जाएगी और हम लोगों को बहुत ज़्यादा ठंड लगेगी। तो दोनों कारणों से यह इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये जो लेयर है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसका जो कारण है कि आजकल बहुत सारे उपग्रहों का प्रक्षेपण हो रहा है, साथ साथ मानवीय क्रियाएं जो हो रही है वो भी हो रही है। तो इसी कारण से ये जो है लेयर आजकल जो है क्षरण होते जा रहा है, यानी इसमें ह्रास हो ही रहा है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और इस सब का जो सबसे मेन कारण है वो आप लोगों का सी एफ सी जो है हम लोगों को यहाँ से पृथ्वी से जाती है सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, तो इसके कारण से ओजोन लेयर जो है बहुत जल्दी जल्दी में क्षरण हो रही है, यानी कि ह्रास हो रहा है। तो सी एफ सी जो है वो हम लोगों का यहाँ रेफ्रिजरेटर से निकल रही है। तो ये सब का जो उपयोग है उसको थोड़ा सा ध्यानपूर्वक करना पड़ेगा, नहीं तो फिर अगर ये लेयर जो है अगर ज़्यादा ही क्षरित हो जाएगी तो फिर अल्ट्रावायलेट आराम से प्रवेश कर सकती है। तो इसी के लिए लोगों में जागरूक बनाना है, जागरूक करना है और इसी कारण से हर साल जो है 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। अब आगे देखते हैं, ओजोन परत में हो रहे बदलाव और ह्रास को लेकर कनाडा के मॉन्ट्रियल में 1987 में एक बैठक हुई, जिसमें 36 देशों ने हस्ताक्षर किया, जिसे Montreal Protocol कहा गया। तो दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो है ओजोन परत में बदलाव हो रहा है, ह्रास हो रहा है, इसको लेकर के कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में, यह आप ध्यान रखें कनाडा का मॉन्ट्रियल शहर में 1987 में एक बैठक हुआ था और उसमें 36 देशों ने 36 कंट्रीज ने हस्ताक्षर किया था और जिसे Montreal Protocol कहा गया। तो यहाँ पर जो है 36 देशों के द्वारा हस्ताक्षर किया गया कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में, जिसको Montreal Protocol कहा गया। और इसमें जो है ओजोन परत से संबंधित जो भी चीज़ें थी उनके बारे में बातें हुई, उसमें जो बदलाव हो रहा है उसको बदलाव को कैसे कम करना है, उसको किस प्रकार से सही करना है, या तो फिर हम लोगों को क्या चीज़ें करनी है, इन सब सारी चीज़ों को लेकर के हस्ताक्षर हुआ था 36 देशों के बीच में और उसे Montreal Protocol कहा गया। Montreal Protocol का प्रभाव 1 जनवरी 1989 से प्रभावी है। तो आप लोगों को यहाँ पे ध्यान रखना है कि Montreal Protocol का जो बैठक हुआ था वो तो 1987 में हुआ था, लेकिन उसका जो प्रभाव हुआ यानी कि किस प्रकार से करेंगे, चेंजेस करेंगे, उसका जो हस्ताक्षर में जो भी चीज़ें बात हुई थी उसका जो प्रभाव हुआ वह 1 जनवरी 1989 से प्रभावी हो गया। इसके बाद से बाद में हर साल 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस वर्ल्ड ओजोन डे मनाने का निर्णय लिया गया और पहली बार विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर 1995 को मनाया गया। प्रभावित तो हो गया हम लोग को 1 जनवरी 1989 से, लेकिन बाद में ये भी कहा गया कि अब हम लोग इसको डे के रूप में मनाएंगे, यानी कि दिवस के रूप में मनाएंगे, और तब से 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है 1995 से। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो पहली बार जो है वह 1995 से ही मनाना शुरू किया गया वर्ल्ड ओज वर्ल्ड ओजोन डे को। ठीक है, तो आप लोगों को ध्यान रखना है। अब बात करते हैं यहाँ पर थीम के बारे में, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है।
तो यहाँ पे जो है 2022 का थीम को सबसे पहले बात करते हैं तो 2022 का थीम के बारे में बात कर लेते हैं। तो Montreal protocol at the rate thirty five global cooperation protecting life on earth, ये है इंग्लिश में आप लोगों को ध्यान रखना है। Montreal protocol at the rate thirty five global cooperation protecting life on earth, इसी को हिंदी में कहेंगे हम लोग Montreal protocol at the rate thirty five पृथ्वी पर जीवन की रक्षा करने वाला वैश्विक सहयोग। तो ये इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान रखना ही रखना है इन लोगों को, इन, ये दोनों चीज़ों को, हिंदी में या तो फिर इंग्लिश में। अब बात कर लेते हैं हम लोग 2021 का जो थीम क्या था, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग 2021 का थीम मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हमें हमारे भोजन और टीकों को ठंडा रखना, Montreal protocol keeping us our food and vaccine cool, ये था 2021 का थीम। और 2022 का थीम को मैंने आप, आप लोगों को बता ही दिया। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हो जाती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को ध्यान रखना ही रखना है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हमें हमारे भोजन और टीकों को ठंडा रखना, ये था। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं जो थीम था वो मैंने आप लोगों को बता ही दिया, और क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जाता है और क्या कारण है ये भी मैंने आप लोगों को बता ही दिया। तो विश्व ओजोन दिवस जो है डेट है आपका 16 सितंबर, तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो आप लोग लाइक कमेंट और शेयर जरूर जरूर कीजिए। तो ये ध्यान रखना है कि 16 सितंबर को वर्ल्ड ओजोन डे मनाया जाता है।